जय हिंद साथियों, दोस्तों चलिए आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि भाग भाग जो है, देखिए भाग का पार्ट, पार्ट दोस्तों हमारे पार्ट, पार्ट आपको इसमें बी मिलेगा क्योंकि इसके पहले हम ए दे चुके हैं सिक्स, सिक्स वीडियो का पार्ट बी भाग का। तो चलिए देखिए इसमें बहुत कुछ जानने सीखने को मिलेगा। हम लोग एक्सरसाइज 39 से शुरू कर रहे हैं, इसके पहले हम 38 तक देख दिए हैं। चलिए आगे बढ़ कर के देखते हैं कहाँ तक हम लोग जाएंगे। 40 हो गया, 39 जानेंगे, 40 जानेंगे, उसके बाद 41 को जानेंगे, फिर आगे चलते हैं, आगे है 42 को जानेंगे, फिर आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। बहुत कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों इसमें। एक अंक, दो अंक, चार अंक तक जानेंगे, 43 को जानेंगे, ठीक है। इसके बाद और आगे चलते हैं, तैंतालीस, तैंतालीस के बाद चलिए 44 तक को जानेंगे इस वीडियो में हम लोग। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए, बिना समय गवाए हुए थोड़ा सा समय दीजिए, बहुत मज़ा आएगा। थोड़ा सा समय देने से आपका कुछ बिगड़ नहीं जाएगा। अगर जो कन्फ्यूजन रहेगा दोस्तों तो बहुत कुछ इसमें क्लियर हो जाएगा। तो चलिए बिना देर किए हम लोग शुरू करते हैं। कह रहा है खाली स्थानों को भरें। दोस्तों खाली स्थानों को हमको भरना है, तो चलिए शुरू करते हैं। किसी, देखिए किसी संख्या में एक से भाग देने पर भागफल क्या होगा दोस्तों? वही संख्या होगा। क्या होगा दोस्तों? वही संख्या, जो संख्या में आप भाग दिए हैं वही संख्या होगा, वही संख्या। अगर मान के चलिए एक से भागा दिए हम चार में, चार संख्या में दिए तो एक चौके चार, यही आंसर हो जाएगा आपको, ठीक है। अब आगे है, किसी संख्या में जीरो से भाग नहीं दिया जा सकता। अगर जीरो से भाग जो दीजिएगा तो आंसर आपका जीरो ही रहेगा, ठीक है। जीरो को किसी संख्या छोड़कर जीरो से भाग देने पर भागफल हमेशा जीरो ही होता है दोस्तों। चलिए ठीक है। भाज्य बराबर, देखिए भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल, जो आपका आंसर आता है भाग, देखिए भागफल, ठीक है। इसको आप अच्छे से लिख लीजिए। किसी संख्या को उसी संख्या में जीरो को छोड़कर से भाग देते हैं तो भागफल हमेशा एक आएगा, हमेशा एक आएगा आंसर। कोई भी संख्या रहेगा, चार एकम चार को भाग दिए चार से, चार को भाग दिए चार से, तो चार एकम चार, आंसर क्लियर। यानी कि हमेशा आंसर आपको दोस्तों एक आएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीरो को गुना कर बने गुना तथ्य को जीरो भाग तथ्य होता है। जीरो से जो भी गुना होगा जीरो ही होगा। आगे बढ़िए, एक को भागा दीजिए दो से तो कितना आएगा आंसर? एक दूना दो, तो एक दूना कट जाएगा तो क्या आएगा आंसर? एक से भागा दीजिएगा दो को तो एक दूना दो, जितना रहेगा एक से वही होगा आंसर, ठीक है। एक को भागा दीजिए तीन से तो कितना आएगा? तीन ही आंसर आएगा। एक को भागा चार से तो चार आएगा। चलिए इसको अब आप लोग होमवर्क में लीजिए दोस्तों, बिल्कुल आसान है। नौ को भागा नौ से दीजिएगा तो जीरो आ जाएगा, पाँच को भागा पाँच से दीजिएगा तो जीरो आ जाएगा, इस प्रकार से दो को भागा दो से दीजिएगा तो जीरो आ जाएगा। कोई दिक्कत दोस्तों नहीं है। चलिए मान निकालें, पाँच से पाँच से भागा दीजिएगा जीरो में तो क्या आएगा आंसर आपका? हमेशा जीरो आएगा। आठ से दीजिएगा तो क्या आंसर आएगा? हमेशा जीरो आएगा। आठ से दीजिए भागा जीरो में या जीरो से आठ दीजिए उतना ही आंसर आएगा, जीरो ही आएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, इसको होमवर्क में ले लीजिए आप, ओके। चलिए भाग की लंबी विधि, दो अंकों की संख्या को एक अंक की संख्या से भाग देना है। चलिए भाग की लंबी विधि का प्रयोग कर दो को, चलिए दो से भागा देना है अड़सठ में, तो दो तिया छः आ गया यहाँ। इसको घटाने के बाद यहाँ जीरो लिखिए या कटकुट लिखिए, एक अंक फिर उतर जाएगा नीचे डायरेक्ट। यहाँ दो चौके आठ हो गया, इसको कटकुट, आंसर आपका चौंतीस आया। इसी प्रकार से दो को यहाँ पर भी या ऐसे ही भी बना सकते हैं डायरेक्ट, आपको समझाया गया है। दो तिया छः इधर आ गया, कट कर जीरो आ जाएगा, फिर दो चौका आठ आ जाएगा, इसको कट करके कटिंग करके तो आपका आंसर चौंतीस ही आएगा, ठीक है। इस प्रकार से देखिए अब चरण जो आपको ऊपर किया गया है काम उसका बताया गया है। यहाँ भाज्य बराबर अड़सठ है और भाजक दो है, दो से भागा दिया गया है अड़सठ में, तो भाजक अड़सठ है तो छः दहाई है और आठ इकाई है, तो छः दहाई में दो से भाग देने पर क्या आएगा? दो तिया तीन दहाई आ गया। भागफल को दहाई के स्थान पर लिखें, स्थान पर लिखें जो आपको किया गया है, तीन लिखें, ठीक है।
आगे देखिए दो, दो तिया छः कट गया, तीन आया, यही तीन दहाई बच गया। आगे देखिए दूसरा विधि है दो तिया छः, गुणनफल यहाँ से डायरेक्ट आप समझ सकते हैं क्या कर रहा है। गुणनफल छः को भाज, ये कलर इसको चेंज कर लेते हैं पहले, हाँ अब कर रहा है दो तिया छः, ठीक है। अब गुणनफल छः को भाज के दहाई के स्थान के नीचे लिखें। यहाँ देखिए गुणनफल दो तिया छः आया तो इसके नीचे लिखा गया है, ठीक है, दो तिया छः इसको घटा करके यहाँ क्या आएगा, कटकुट आएगा, और यही आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। इस बलग में लिख दिया है कटकुट, इसके सामने इधर होना चाहिए था, इधर घसक गया है। अब ये आठ का आठ यहाँ आ गया। अब यहाँ क्या हो गया, फिर से दोबारा विधि यही वाला सेम टू ये इसी वाला सेम टू सेम यहाँ था, तो इसके बाद देखिए दो तिया छः यहाँ किया गया है, दो चौका आठ किया गया है, ठीक है। इसको आप समझ जाइए तो चौंतीस आपका आंसर पूरा पूरी आ जाता है, ठीक है। आगे बढ़िए, इस यही समझाया गया है। इस इस छः को भाज्य के दहाई के स्थान के छः में घटाएं, फिर छः में छः हो जाएगा जीरो, या जीरो या कटकुट लिखें, जो आप जीरो या कटकुट लिखे हैं, ठीक है, उसके नीचे लिखें जो नीचे लिखा गया है। फिर दूसरा चरण भाज्य के बदलवाने बद वाले बाद वाले, देखिए बाद वाले अंक आठ के नीचे लिखें, जो आठ का नीचे लिखा गया है। आप अच्छे से यहाँ समझ आइएगा, आपका bhaga कभी गलत नहीं होगा। थोड़ा सा समझ दीजिए। आठ इकाई को दो से भाग दें, देखिए दो से आठ में भाग दिया गया है, दो चौका आठ हुआ है, ठीक है ना, दो चौका दो, दो से आठ में भागा लगा था, दो चार इकाई आया ना। भागफल के इकाई के स्थान पर चार लिखें, ठीक है, भागफल के इकाई के स्थान पर चार हो गया। फिर देखिए दो चौका आठ हो गया, यहाँ पर भाज के आठ के नीचे इस प्रकार से लिख दिए, आठ लिखे हैं, ठीक है। भाज के भाज के आठ इकाई में गुणनफल के आठ इकाई को घटाएं, घटा दिया गया है यहाँ पर, देखिए घटा दिया गया है। फिर आठ इकाई को आठ है ना, आठ से इकाई को जीरो घटाने पर क्या आएगा, इकाई जीरो आएगा, जीरो बचेगा। आठ के नीचे गुना जीरो लिखें, इस तरह से अड़सठ bhaga दो कितना जाएगा आंसर, चौंतीस। पूरा प्रोसेस आप अच्छे से समझ गए होंगे दोस्तों, आपका bhaga कभी भी गलत नहीं होगा। एक अंक रहे दो अंक रहे, इसी प्रकार से करिए हो जाएगा। चलिए यहाँ भाज बराबर देखिए, यहाँ भाज बराबर अड़सठ है, भाजक बराबर दो है, भागफल चौंतीस है, जो आंसर आया निकल करके भागफल। तो भागफल के बाद कुछ भी शेष नहीं बचा है, अतः शेषफल जीरो है, ठीक है। उत्तर की जांच हम कर सकते हैं, भाजक गुना भागफल, भाजक गुना भागफल बराबर भाज, ठीक है। तो दो है भाजक आपका, देखिए दो भाजक है, फिर चौंतीस है आपका भागफल, चौंतीस भागफल है। अभी दोनों को गुना करेंगे, चौंतीस दूना अड़सठ हो गया आंसर, आपका उत्तर सही है, आप जांच कर सकते हैं, ठीक है। अब प्रश्नावली देखिए, प्रश्नावली चालीस को अब हम लोग अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। अब क्या है, भाग की लंबी विधि से भाग देकर भागफल निकालें तथा प्रत्येक के उत्तर की जांच करें, यही सूत्र लगा के।
भाजक, देखिए भाजक गुना भागफल बराबर भाज्य, यही सूत्र लगाइएगा आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो इसको आप होमवर्क में लीजिए, बड़ी आसानी से आप समझ गए हैं, बिल्कुल आसान है। चलिए आप तीन अंकों की संख्या को एक अंक की संख्या से भाग देते हैं लंबी विधि के अनुसार। ये लंबी विधि है आपका। इधर ये जो दोस्त ऊपर रखा हुआ है आप इधर भी लिख सकते हैं, इधर भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब शुरू करते हैं, तीन से भागा देना है छः तीन नौ में, यानी छः सौ उनचालीस में देना है। तो तीन दूना, देखिए तीन दूना छः, आप यहाँ भी दो लिख सकते हैं, ऊपर लिखिए चाहे इधर लिखिए, दो तिया छः। अब इसको छः को घटा, देखिए छः को घटा दिया गया है तो क्या हो गया, कटकुट हो गया है यहाँ पर। अब दूसरा अंक उतर जाएगा एक होने के बाद, अब तीन एकम तीन हो जाएगा। देखिए तीन को अब इसमें घटा करके कटकुट किया गया है, अब इसका काम खत्म। अब जब ये नौ बचा हुआ सीधे इसके नीचे आ जाएगा नौ, ठीक है। तो तीन तिया नौ, तीन तिया दोस्तों नौ, नौ को घटाने के बाद क्या आएगा, कटकुट आएगा, यानी शेषफल हो गया आपका जीरो। तो छः सौ उनचालीस भागा तीन में लगाने पर आपका दो सौ तेरह आंसर आ गया। इसी का विधि को इधर यहाँ भाज्य छः सौ उनचालीस तथा भाजक तीन है, तो छः सैकड़ा यानी छः सैकड़ा है, छः सौ हुआ ना, छः सैकड़ा में भाग तीन से दिया तो दो सैकड़ा आया, क्लियर। यहाँ ऐसा ही तीन दहाई तीन से भागा दिया तो एक दहाई आया, तो एक आ गया क्लियर। नौ इकाई है, तीन से भागा दिया तो तीन इकाई आया, कट करके तो आ गया आपका तीन आंसर। इस प्रकार से आप समझ में आता भागफल बराबर दो सैकड़ा एक दहाई दो इकाई, ठीक है। तो दो सौ तेरह, कोई दिक्कत है, दो इकाई नहीं तीन इकाई है यहाँ पे, यहाँ गलती से मिस्टेक से लिखा है। चलिए इसको आप समझ सकते हैं, छः सौ उनचालीस भागा तीन दो सौ तेरह आंसर। इस प्रकार से आपका गलत नहीं होगा, आप आसानी से समझ गए होंगे दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट अब हम लोग समझते हैं, इसको आप खुद अच्छे से समझिए, पढ़ पढ़ के खुद वीडियो को रोक लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, आसानी से कर लीजिएगा, कोई दिक्कत दोस्तों नहीं है, बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है। सेम टू सेम प्रोसेस आप लगा दीजिए, होते चला जाएगा, कोई दिक्कत कहीं नहीं होगा दोस्तों मेरे। चलिए आगे नेक्स्ट, ये भी वही सेम टू सेम है, लंबी विधि में 690 को तीन से भागा देना है, सेम टू सेम पर आप प्रक्रिया अपना सकते हैं। दो तिया छः, देखिए यहाँ गया, तीन तिया नौ हो गया, तीन तीन एकम तीन यानी जीरो आया, तो तीन में जीरो में तीन लगाइएगा तो जीरो यानी डायरेक्ट जीरो रहेगा तो जीरो सीधे उतार दीजिए, कहानी ख़त्म, ज़्यादा टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। तो 690 में तीन से भागा लगा तो 230 आंसर आपका। यही प्रक्रिया है इसका, सेम टू सेम आप इसको आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग एक्सरसाइज इकतालीस को देखेंगे, भाग की लंबी विधि से भागफल ज्ञात करना है। चलिए तो सेम टू सेम आप कर लीजिएगा, ये होमवर्क में आप ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए वीडियो को, आप इसको होमवर्क में लीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस करने से सीखिएगा दोस्तों, नहीं तो कभी नहीं, कभी नहीं सीखिएगा, बिना प्रैक्टिस का कुछ है ही नहीं, कुछ नहीं है, कुछ नहीं।
चलिए दो चार प्रैक्टिस कर लीजिए। दो से भागा लगाएं हम अड़तालीस में तो चौबीस दूना अड़तालीस, चौबीस दूना, इसका डायरेक्ट आंसर आपका दो सौ चालीस आ गया। इस प्रकार से आप कर सकते हैं, कोई भी कर सकते हैं, इसका हम बनाए थे। ठीक है, अब नेक्स्ट चलिए देखते हैं। चार अंकों की संख्या को एक अंक की संख्या से भाग देना है, तो छियालीस सौ चौरासी में दो से भाग देना है, तो दो से भाग देना है तो दो दूना चार आ गया यहाँ पर। चलिए दो दूना चार आ गया, देखिए दो दूना चार आ गया, फिर दो तिया छः आ गया, डायरेक्ट दो चौका आठ आ गया, दो दूना चार आ गया, तो आपका टोटल आंसर तेईस बयालीस आंसर आ गया। देखिए इस प्रकार से आप पूरा <clears throat> इसको आप प्रोसेस में लेकर के देख सकते हैं। सेम टू सेम वही प्रक्रिया आएगा, एक अंक रहे दो अंक रहे, यही प्रोसेस अपनाइएगा, आपका आंसर क्लियर होते चला जाएगा दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा। चलिए छः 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 सौ छियानवे को तीन से भागा देना है, तो छः सौ छियानवे को तीन से भागा देने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए तीन दूना छः हो गया। अब यहाँ जीरो है तो जीरो में जीरो सीधे डायरेक्ट यहाँ जीरो लिख दीजिएगा, फिर तीन उतार लीजिए, नौ उतार लीजिएगा, तीन तिया नौ आ गया। ठीक है, फिर आप छः बचा तो छः आ जाएगा, तीन दूना छः आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल आसान है, आप कर लीजिएगा। कोई भी कितनों भी भारी क्यों ना रहे, दो चार दस पंद्रह, आप एक अंक की संख्या को ऐसा ही सेम से सेम टू सेम तरीका से भागा दे करके कर सकते हैं। चलिए छियालीस सौ अस्सी में दो से भागा दीजिए, तिरसठ सौ में तीन से भागा दीजिए, चार हज़ार में दो से भागा दीजिए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इसको भी बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आसानी से कर लीजिएगा। इस प्रकार से देखिए सबका भागा दिया हुआ है, आप इसको आसानी से देख करके समझ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब एक्सरसाइज हम लोग बयालीस को देखते हैं। भाग की लंबी विधि है, कुछ है ही नहीं, सेम टू सेम आप इसको लंबी विधि में उतार लीजिए, कर लीजिए। ये सब आप होमवर्क में ही लीजिए, क्योंकि हम इसको बारी बारी से जब बनाना शुरू करेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्तों। तो दो चार आप इसमें से लिख लिख करके आप बना लीजिए, हो जाएगा आसान से, लंबी विधि में जो जैसे विधि बनाए थे। चलिए अब शेषफल या शेष के साथ भाग करना है, कुछ नया सीखते हैं अब इसमें। क्या आप पांच कलम को अपने दो साथियों के बीच बराबर बराबर बांट सकते हैं? आपका उत्तर होगा नहीं। ठीक है, तो क्योंकि दो माइनस दो कलम, देखिए दो दो कलम बांटने के बाद एक कलम बच जाती है, इसे दो के बीच बराबर नहीं बांट सकते हैं। इसे बिना बांटे एक कलम को भाग का शेषफल या शेष कहते हैं। अतः पाँच को दो से भाग देने पर दो भागफल और एक शेष बच जाता है। आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे दोस्तों। चलिए अब नीचे प्रक्रिया करके देखते हैं। गुना की सारणी, देखिए गुना की सारणी गुना की सारणी या पहाड़े की मदद से शेष के साथ भाग दें। अब देखिए तीन से भाग देना है सात में, ठीक है, तीन से भाग देना है दोस्तों सात में, तो भाग दें। गुना की सारणी से हम जानते हैं कि तीन दूना छः होता है और सात बड़ा है, ठीक है, सात बड़ा है छः से। अब तीन तिया नौ होता है, नौ बड़ा हो गया सात से, ठीक है, तो सात बराबर छः यानी छः प्लस एक सात हो गया, तो तीन दूना छः प्लस एक, इस प्रकार से ये बराबर है, ये बराबर है और ये यानी तीन पार्ट में हो गया। आपको प्रक्रिया करके तोड़ करके बताया गया, तो तीन गुना एक तीन हो गया, तीन दूना छः छः हो गया, तीन तिया नौ। इस प्रकार से कौन बड़ा है, तो हमेशा बड़ा बड़ा से छोटा तो घटता है, लेकिन बड़ा से छोटा में भाग नहीं दिया जा सकता, इसके लिए दशमलव में ले जाना पड़ेगा। लेकिन अभी हम लोग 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 कैटेगरी का सीख रहे हैं तो उसी तरह से नहीं जानेंगे। चलिए, अतः तीन को सात में से दो बार घटा सकते हैं, इसके बाद एक शेष बच रहा है, ठीक है, तो इसलिए सात में तीन से भाग दिया गया तो तीन दूना छः शेष बचा प्लस एक, दो भागफल आया और एक शेष बचा। यहाँ भाज बराबर सात है, भाजक बराबर तीन है और भागफल दो है तथा शेष एक है। तो इसलिए चूंकि देखिए सात है तो बराबर तीन दूना छः प्लस एक सात, तो आप इसको इस सूत्र को नोट कर लीजिए, ये सूत्र आपको बहुत काम आने वाला है आपका आंसर मिलाने के लिए, ठीक है दोस्तों, ये इसको नोट कर लीजिए जरूर कॉपी में। भाज बराबर भाजक गुना भागफल प्लस शेष, ये बराबर आपको काम देगा। चलिए, यदि आप भाग को अच्छे से जानना चाहते हैं तो इसको जरूर करिए। चलिए छः को चार से bhaga दें दोस्तों, छः को चार से bhaga दिए तो चार एकम चार bhaga दो बच गया, जोड़ दो, चार एकम चार प्लस दो हो गया, इसलिए छः bhaga चार बराबर एक तथा शेष दो आंसर। आप लंबी विधि में इसको कर के देखिए, चार एकम चार आ गया, यहाँ पे घट करके दो आया, ये हो गया आपका भागफल, ये हो गया आपका भाज, ये हो गया आपका शेषफल, ठीक है। घटाने के बाद तो भागफल एक शेष दो, इस प्रकार चार एकम चार जो बताया गया है इसको सेम प्रक्रिया से इसको आप अच्छे से समझ सकते हैं। चार एकम चार है, चार दूना आठ है, चार तिया बारह है, तो चार हो गया छोटा, छः हो गया बड़ा, आठ हो गया बड़ा, छः हो गया छोटा, ठीक है। आगे देखिए, इसी प्रकार से आप इसको आप आसानी से समझ करके बना सकते हैं। चलिए इसको आप अच्छा से समझिए, वीडियो को स्क्रीनशॉट लेकर के देख लीजिए अच्छे से क्या कर रहा है। छियासी को चार से लंबी विधि से भाग देना है, जो भाग दिया हुआ है, आप इसको आसानी से समझ सकते हैं दोस्तों। चलिए नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं, सेम टू सेम यही है आपका, कुछ अलग नहीं है, है ना। छः सौ बत्तीस को लंबी विधि से तीन से bhaga देना है, तीन से bhaga देना है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, कर सकते हैं। सेम टू सेम प्रक्रिया है, आप कर सकते हैं, बिल्कुल सेम है। देखिए सात सौ आठ में सात से bhaga देना है, इसको भी करिए, समझिए इसको, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल। ये भी है छः छः सौ छः हज़ार तीन सौ चौरानवे को लंबी विधि से तीन से भागा देना है, तो इसको भी आप अच्छा आसानी से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, करिए। ठीक है, अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं उदाहरण आठ, दो हज़ार तैंतालीस को दो से भाग देना है, आठ हज़ार नौ को चार से भाग देना है। चलिए इसको भी आप करिए, बिल्कुल आसान है, कर लीजिएगा, हमको विश्वास है कर लीजिएगा। वीडियो को लंबा ज़्यादा क्या करें। चलिए प्रश्नावली अब तैंतालीस में हम लोग आते हैं। चलिए अब गुना की सारणी से अब देखिए क्या कर रहा है। गुना की सारणी से पहाड़ा की मदद से भागफल और शेष को निकाले, प्रत्येक के उत्तर की जांच भी करना है। तो वही बताए हैं, भाजी बराबर भागफल गुना भाजक, यानी भा, भाज बराबर भाजक गुना भागफल प्लस शेष कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा आंसर आपका। इसको बनाइए, बिल्कुल आसान है। भाग की लंबी विधि से भागफल और शेष को निकालिए, चार से भागा लगाइएगा, चार एकम चार आ जाएगा और शेष बचेगा तीन, है ना। तो आप इसको आसानी से कर लीजिएगा। सबको बनाइए, सबको बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए, बिना प्रैक्टिस का दोस्तों कुछ है ही नहीं। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट पुनर्समूहन, पुनर्समूहन के साथ भाग शेष के साथ या बिना शेष के। चलिए बावन को चार से भाग दें, देखिए तेरह चौका बावन हो जाएगा। देखिए चार एकम चार हो गया, आ गया एक, फिर आपका बारह आ गया था, चार तिया बारह हो गया। इस प्रकार से आप इसको आसानी से कर सकते हैं, सभी को कर सकते हैं, बिल्कुल आसान है। इसको आसानी से वीडियो को रोक करके पॉज करके देखिए, सब समझ जाइएगा क्या कह रहा है। पाँच सौ अड़तीस में आठ से भागा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, सब सेम टू सेम यही प्रक्रिया आप अपनाते हुए आगे बढ़ जाइए दोस्तों, कोई दिक्कत है ही नहीं। सात सौ तेईस में छः से भागा दीजिए, सात सौ तेईस में दोस्तों छः से भागा दीजिए, कोई दिक्कत है ही नहीं, आराम से कर सकते हैं। इसको बनाइए, इसको बनाइए। चलिए लास्ट अब हम लोग चौवालीस को और देखते हैं। भागफल एवं शेष शेषफल को ज्ञात करना है। आठ से भागा दीजिएगा अंठावन में, तो आठ से भागा दीजिएगा अंठावन, आठ छः अड़तालीस होते छप्पन, तो आपको आ जाएगा आंसर सात हो जाएगा भागफल और दो बचेगा इसमें शेष, इसमें दो बचेगा शेष। इस प्रकार से चलिए इसको बनाइए, इसको बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो को आप आसानी से रोक करके देख करके कर सकते हैं। ये होमवर्क रहा आपका। चलिए दस से दस और सौ से भाग देना है, तो पैंसठ को दस से भाग दें। पैंसठ को दस से भाग देने के लिए क्या करेंगे, डायरेक्ट इस प्रकार से लिखेंगे, दस छक साठ, बच गया जो पाँच, ये हो गया आपका शेष फल। कोई दिक्कत दोस्तों नहीं है, आसानी से आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो गया। हम उम्मीद करते हैं कि आगे नेक्स्ट जो वीडियो लाएंगे थोड़ा सा कम रहे, क्योंकि ज़्यादा समझना आपका लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नहीं समझिएगा, ज़्यादा लंबा समय दीजिएगा तो दिक्कत थोड़ा सा होगा। तो चलिए इसको सेम टू सेम आप इसको बराबर देखते रहिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye दोस्तों।
Padhenge To Badhenge Friend's में आप सभी का हमेशा स्वागत रहेगा, दिल से स्वागत रहेगा, हार्दिक अभिनंदन रहेगा। आप सभी अपने अपने बच्चों को पढ़ाने में थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए, बच्चे आपका बहुत अच्छा मजबूत हो जाएंगे पढ़ने में, मैथ में कहीं दिक्कत कठिनाई नहीं होगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत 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 दिल से धन्यवाद। Thank you and bye bye दोस्तों। ठीक है, चलिए।